उत्तर प्रदेश के भदोही जिले की ज्ञानपुर सीट से बाहुबली विधायक Vijay Mishra को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन बाहुबली विधायक Vijay Mishra का क्या रहा सियासी सफर और कैसे हुई गिरफ्तारी, जानिए इस खास रिपोर्ट में।
मैं ब्राह्मण, मेरा केवल इतना ही दोष है कि मैं ब्राह्मण हूँ।
विधायक Vijay Mishra पर रिश्तेदारों की संपत्ति पर कब्जा करने के आरोप हैं, जिस मामले पर रिश्तेदारों की शिकायत के बाद पुलिस ने 7 अगस्त को विधायक के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया था। पुलिस ने शिकायत पर संज्ञान लेते हुए उनकी पत्नी और बेटे के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की थी। कई सालों से हैं विधायक। बाहुबली विधायक Vijay Mishra गोपीगंज कोतवाली क्षेत्र के धनापुर में कई सालों से रहते आ रहे हैं। वहीं रिश्तेदार कृष्ण मोहन का आरोप है कि धनापुर का मकान उसका है, विधायक ने तो मकान पर जबरदस्ती कब्जा किया हुआ है। इसके बाद विधायक और उनके परिवार पर मुकदमा दर्ज किया गया। सियासी सफर। Vijay Mishra का सियासी सफर बेहद ही दिलचस्प है। कभी पुलिस की पकड़ से खुद को बचाने के लिए वह हेलीकॉप्टर से भागे तो कभी उन्होंने साधु वेश में समर्पण किया। वर्ष 2001 के लगभग सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव से Vijay Mishra की करीबी बढ़ी। फिर वह सपा के टिकट से ज्ञानपुर से 2002-2007 का विधानसभा चुनाव जीते। जुलाई 2010 में बसपा सरकार के मंत्री नंद कुमार नंदी पर प्रयागराज में हुए हमले में Vijay Mishra का नाम आया। तो वर्ष 2011 में Vijay Mishra ने दिल्ली स्थित हौज खास में लंबी दाढ़ी और लंबे बालों में साधु वेश में समर्पण किया था। जेल में ही रहकर वर्ष 2012 में वह सपा के टिकट पर ज्ञानपुर से विधानसभा का चुनाव लड़े और फिर विजयी हुए। वर्ष 2017 में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने टिकट नहीं दिया तो निषाद पार्टी से Vijay Mishra ने ज्ञानपुर विधानसभा का चुनाव जीता। हालांकि बाद में उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी। तो वहीं उनकी पत्नी रामलली मिश्रा भदोही से जिला पंचायत अध्यक्ष और एमएलसी का चुनाव जीती हैं। पेट्रोल पंप से की थी कारोबारी जीवन की शुरुआत। Vijay Mishra ने 1980 में एक पेट्रोल पंप और ट्रक संचालन से अपने कारोबारी जीवन की शुरुआत की थी। Vijay Mishra के अनुसार उन्हें लोग अनायास ही धमकाते थे, इससे उनका व्यापार प्रभावित होता था और पूर्व मुख्यमंत्री पंडित कमलापति त्रिपाठी के निर्देश पर वह राजनीति में आए। फिर 90 के दशक में वह ब्लॉक प्रमुख बन गए। इसके बाद भदोही में जिला पंचायत के चुनाव में Vijay Mishra की हमेशा अच्छी खासी दखल रही। साथ ही आपराधिक आरोपों में मुकदमों की संख्या भी बढ़ती गई। जान का खतरा। विधायक के खिलाफ शिकायत करने वाले कृष्ण मोहन ने अपनी जान का खतरा बताया था, जिसके बाद पुलिस ने कृष्ण मोहन को सुरक्षा मुहैया करवाई थी। हालांकि विधायक मिश्रा अपने खिलाफ लगे आरोपों को झूठा बताते हुए प्रशासन पर भी उनके खिलाफ षड्यंत्र रचने का आरोप लगाया था। विधायक ने कहा था कि सारे विरोधी नेता और पुलिस विभाग मिला हुआ है, बिना जांच पड़ताल के एफआईआर दर्ज हो रही है, जो कि सरासर गलत है।
विधायक पर दर्ज हैं 73 मुकदमे। बाहुबली विधायक Vijay Mishra पर 73 आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। पिछले दिनों 17 जुलाई को गुंडा एक्ट की कार्रवाई शुरू करने के दौरान पुलिस ने विधायक पर अब तक दर्ज 71 मुकदमों की सूची जारी की थी। उसके बाद हाल ही के दिनों में 2 और मुकदमे दर्ज किए गए। इससे विधायक पर कुल मुकदमों की संख्या 73 हो गई। उधर विधायक ने सभी मुकदमों में बरी कर दिए जाने का दावा करते हुए कहा था कि मौजूदा समय में केवल 11 मुकदमे हैं। उनमें नंद कुमार नंदी पर रिमोट बम से हमले से जुड़ा केवल एक मामला संगीन है। ब्राह्मण हूं इसलिए किया जा रहा है परेशान। बाहुबली विधायक ने वीडियो जारी कर सफाई दी थी और अपनी जान का खतरा बताया था। Vijay Mishra ने कहा कि सब लोग उन्हें मारना चाहते हैं क्योंकि वह ब्राह्मण हैं। उन्होंने कहा कि उनके साथ ये सब इसलिए हो रहा है ताकि बनारस या चंदौली का कोई माफिया यहां आकर चुनाव लड़ सके। विधायक ने अपनी हत्या की आशंका भी जताई है। बता दें कि विधायक Vijay Mishra ने अपना राजनीतिक सफर कांग्रेस से शुरू किया। इसके बाद सपा और बाद में निषाद पार्टी में शामिल हुए।
फर्जी मुकदमे में डाल करके मेरे पूरे परिवार का जीना रहना खाना दूभर कर दिया है। अब आज फर्जी ढंग से, एक मनमाने ढंग से सीजीएम के यहाँ जा करके स्वयं पुलिस बोल करके 164 का कलम बंद बयान कराया है। और जो पूर्वांचल के माफिया हैं, जिन्होंने सूची उत्तर प्रदेश सरकार को भेजी है, माफिया हैं जिन्होंने सूची उत्तर प्रदेश सरकार को भेजी है, मैं ब्राह्मण, मेरा केवल इतना ही दोष है कि मैं ब्राह्मण हूँ, पूर्वांचल में और 4 बार से विधायक हूँ। चूँकि अगला जिला पंचायत चुनाव है, चूँकि जनपद के लोग न लड़ पाएँ, बनारस का कोई बाहुबली लड़े या कोई चंदौली का लड़े या कोई बलिया का बेटा लड़े विधायक और बाहुबली, इसलिए आज या कल में हमारी गिरफ्तारी हो सकती है, कभी भी हत्या हो सकती है।
विधायक Vijay Mishra के वीडियो जारी होते ही भदोही पुलिस ने इसका खंडन किया। एसपी रामबदन सिंह ने वीडियो जारी करके कहा कि विधायक Vijay Mishra ने असत्य तथ्यों को आधार बनाकर अपने आपराधिक कृत्यों से ध्यान भटकाने के लिए वीडियो बनाया है। यह जनता में भ्रम फैलाने के उद्देश्य से जारी किया गया है। उनके खिलाफ 73 मुकदमे दर्ज हैं।
कि उनका ये कहना बिल्कुल गलत है। पुलिस बिल्कुल बायस्ड होकर नहीं काम कर रही है। पुलिस तो मुकदमा लिखाने पर कार्रवाई कर रही है और मुकदमा खुद उनके रिश्तेदार ने लिखाया है। पुलिस उसकी पूरी तरह से जांच कर रही है और पूरी निष्पक्षता से जांच करके ही आगे कार्रवाई करेगी।